और अगर possibility है कि लड़का हिंदू है लड़की नुसल्मान है परिवास लड़के आ गई है और किस मस्जिन में कर रहे हैं और खुशहाल जिंदगी बिता रहे हैं और लड़की के family ने अभी तक न लड़के को मारा है न लड़की को तो यह ऐसा अगर आप portrait कर ले जाते हैं तो बहुत बड़ी बात है यह तो reality से पर रहे हैं आप ऐसा portrait कर नहीं पाएंगे और reality आपकी portrait करने की हिम्मत नहीं है अगर समझ में आ जाए कि मैं क्या कहना चाहता हूं तो इसको शेयर करेंगे ताकि बात दूर तक जाए सबको पता चलेगा तो कम से कम सब के पास एक logical reason होगा कि boycott करना है यह नहीं करना करना है तो picture का करना है या पूरे platform का करना है सरकार क्या step ले रही है प्रसासन क्या step ले रहा जो डिशेरी में क्या हो सकता है picture का क्या scene है क्या point of view producers का है यह भी आपको बताऊंगा The Suitable Boy जिसका theme set है 1951 का जिसके हिसाब से makers का यह कहना है कि in 1951 and newly independent इंडिया जैसा की टेल में में दिखाया कि अब भारत आजाद है अपने सुना होगा passionate literature student Lata Mehra is torn between family duty and the promise of romance as three very different men try to win her heart based on the novel Vikram Seth Vikram Seth द्वारा लिखी गई novel के उपर based है यह web series इसके 6 episode है पहला episode रिलीज हुआ था 26 जुलाई 2020 और आखरी रिलीज हुआ था 24 अकस्त 2020 ऐसा इसका कहना है डिरेक्टर है मीरा नैर BBC One Network क्योंकि आपको पहली बार देखने को मिलेगा जुलाई में इसका ट्रेलर BBC के YouTube चैनल पर आपको इसके निचोट देख रहा होगा तो हो सकता है BBC ने आगे Netflix को further इसके rights बेचे हूँ इसकी IMDB grading की बात कर लें तो 6.2 यानि की कुछ खास सराहा नहीं गया है अब हम आगे बात करेंगे इसमें विवाद के कितने aspect हैं और कौन कौन क्या-क्या विवाद कर रहा है और क्या-क्या सवाल makers पे उठते हैं पहली चीज़ और क्या-क्या confusion जन्दा के बीच बनाई जा रही है ठीक है आप एक logical aspect के साथ आगे बढ़ेंगे सबसे पहली चीज़ विवाद नमबर एक विवाद यह है कि कहा यह जा रहा है कि इस web series के दूसरे ही episode में लड़की और मुसल्मान लड़का यान हिंदू लड़की मुसल्मान लड़का मंदर के campus के अंदर बिल्डिंग होती है वहाँ पर किस करते वे पाये जा रहे हैं वीडियो भी आपको दिखा दूँगा वो clip पूरी दिखा दूँगा यह मुझे टूटर से मिली I love you इसमें आपको साफ साफ सुना है दिया होगा कि पीछे भजन जला है एलिगेशन तो यह भी लग रहे हैं कि सीन एक बार नहीं तीन बार तक दिखाए गया यह आपको क्या मोटिव था भी उसी कैमपस में मद्यपरदेश के हूम मिनिस्टर ने निरुत्म मिश्रा जी ने अब पुलिस ऑफिसर से यह रिक्वेस्ट की है यह उनको ओर्डर दिया कह सकते हैं कि आप देखिए कि क्या कारेवाई हो सकती है इस प्लैटफॉर्म के खिलाब मेकर्स के खिलाब और करन मैं इसमें लव जियाद का एंगल नहीं मानता हूँ क्यों कि लव जियाद की डेफिनेशन आज की डियट में यही है और भविश्य में अगर आप थोड़ा और स्ट्रिक्ट होतें तो आप हिंदो-मुसलिम के रोलेशन को भी लव जियाद कह सकते है कि मैं मानता हूँ लव जियाद का मतलब यह है, क्योंकि हमने बहुत सारे हिंदो मुसलिमों की पीसफुल साधियां देखी है और अभी तक सही से हो रहा है लफ जियाद का बेसिक मतलब यह होना चाहिए कि अगर एक वेक्ती मुसल्मान है, लड़की उसके साधी करने से पहले कनवर्ट होना ही पड़ेगा इस बात से लड़की को आपती होती है और वो इस बात को जान लेता है तो उसका कैतो कतल कर देता है तो चोड़ देता है, या जो भी जिस तरह के से भी अभी करता है ठीक, यह हुव लफ जियाद identity छुपा के लड़की को फसाना लेकिन यहाँ identity क्लिरली बता दी गई है तो यह लवजियात का case नहीं मनता है पहली चीज़ अब सवाल उटने है makers पे makers हमें यह बता है कि क्या जरूरत है कि हर ऐसी novel में हर ऐसी web series में हर ऐसी कोई किसी movie में आपको एक मुसल्मान लड़का हिंदू लड़की को फसाते हुए दिख जाए या relationship में आते हुए दिख जाए भाई यह नहीं नहीं चाहिए लवजियात करते हुए दिख जाए या genuine फसाते हुए जैसे भी और अगर ऐसा इसमें दिखाया आपने िखाया लग जाई है कि लड़कीयों के लिए महिल्याओं के लिए अलग मसजिद है या तो आप अलग जाईए या तो मंच जाईए ऐसे चीज़े है आप एक साथ नहीं जासकते है क्योंकि लोग नियत बाज़के करते हैं और महिला बगल में रही तो निट टूट जाएगी ऐसा बहुत लोगा कहना है वैसे अगर आप शूट कर भी लेते तो कोई हैरानी की बात नहीं थी क्योंकि अभी बीच में लखनू का एक केस हुआ था कि मस्जिद के अंदर वो खलाला कर रहा था तो आप सिर्फ किसीन शूट कर लेते तो आपका कुछ खास नुफसान नहीं हो जाता है लेकिन हाँ यह है कि आप जब शूट कर रहे थे तो आपके सब conscious mind में जब जितनी जल्दी जल्दी वो शूट कम्प्रीट हो रहा है उतनी जल्दी आपको नजर आएगा कि मेरे क्रिव की किस member की गर्दन कट रही है क्या हो रहा क्या नहीं हो रहा है तो आपको पता है consequence आपने आपने चारली हब्डो देखा आपने फ्रांस देखा आपने कमने इस्तिवारी देखा है कि मुसल्मानों के उपर उनके फेद के उपर अगर हम कुछ करते हैं उनको पसंद नहीं आता है तो वो क्या करते हैं यह वाद आपको अच्छे से पता है लेकिन आपको एक tolerant समाज मिल लाता है खेरवाड करने के लिए और वो समाज भी इतना बेवकूफ है मैं अब बात करते हैं समाज की कि अब आप डिसाइड करिए कि सिर्फ इस वेब सीरीज का बॉयकॉट करके वो सीन हटवाएंगे वो वेब सीरीज हटवाएंगे कि पूरे नेट्फिक्स को ही बैन करव मैं देखें जाजाओं यह लोग एक कल्चर को सेट करने का काम करते हैं हर वो बच्चा आज की डेट में अगर यंग है तो भविश्य में या आगे भी हमने मूवियों के जरीए लोगों के सबकॉंशिस मैंड में यह सेट करने कोश्च किये कि हिंदू कल्चर कैसा होता है मुस्लिम क्या से होते हैं हमारा समाज कैसे रहता है यूनिटी कैसे आती है तो मतलब आप लोग पिक्चरों के जड़िए यह दिखाएंगे कि हिंदू का तो मज़ा कुड़ा जा सकता है मंदिर में तो किस हो सकती है लेकिन मस्जिद सबसे सेक्रिट प्लेस है वह ऐसी दीज मान होगी और किसिंग सीन मस्जिद में होगा खुद विशार करिए क्या यह पॉसिबिलिटी है और अगर नहीं तो जो अपोजिट हो रहा है वो क्यों पॉसिबिलिटी हो कैसे ही आपसे कैसे यह सा हो गया और अगर पॉसिबिलिटी है कि लड़का हिंदू है लड़की मुस एसा अगर आप पोट्रे कर ले जाते हैं तो बहुत बड़ी बात है why कि ये तो reality जपा रहे है आप ऐसा पोट्रे कर नहीं पाएंगे और reality आपकी पोट्रे करने की हिम्मत नहीं आज के लिए थना ही फिर मिलते हैं अगली उड़ाम जाहिन वंद्य उत्र